जय माता दी। नमस्ते, मैं हूं Dharmendra Kumar Mishra और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि somvati amavasya kab hai, उसका पूजा विधि क्या है, शुभ मुहूर्त क्या है और क्या करे क्या नहीं करे, इन सभी विषयों को हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में पूर्णिमा व अमावस्या का विशेष महत्व होता है। हर माह के कृष्ण पक्ष की आखिरी तारीख को अमावस्या आती है। इस बार कृष्ण पक्ष की अमावस्या 12 अप्रैल को है। इस दिन सोमवार होने के कारण इसे सोमवती अमावस्या कहा जाता है। 12 माह में 12 अमावस्या होती है। जिस अमावस्या के दिन सोमवार होता है उसी को सोमवती अमावस्या कहते हैं। खास बात यह है कि साल 2021 में केवल एक ही सोमवती अमावस्या पड़ रही है, इसलिए इसका महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। सोमवती अमावस्या का क्या महत्व है, तो चलिए अब जानते हैं। सोमवती अमावस्या के दिन सुहागिनें अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत रखती हैं। इस दिन पितरों का तर्पण करने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होने की मान्यता है। कहते हैं कि इस दिन दान करने से घर में सुख शांति व खुशहाली आती है। सोमवती अमावस्या का शुभ मुहूर्त क्या है, तो चलिए अब जानते हैं कि सोमवती अमावस्या का शुभ मुहूर्त क्या है। अमावस्या तिथि का प्रारंभ 11 अप्रैल दिन 11 अप्रैल 2021 को दिन रविवार को सुबह छः बजकर पाँच मिनट से शुरू होकर 12 अप्रैल 2021 के दिन सोमवार को सुबह आठ बजकर दो मिनट पर समाप्त होगी। तो चलिए अब जानते हैं कि सोमवती अमावस्या के दिन क्या करें और क्या नहीं करना चाहिए। सोमवती अमावस्या के दिन सुबह उठकर स्नान करना उचित माना गया है। इस दिन देर तक नहीं सोना चाहिए। अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष की पूजा होती है। घर के पितरों का तर्पण करना चाहिए और शुद्ध सात्विक भोजन बनाकर उन्हें भोग लगाने चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से पितर तृप्त होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। अमावस्या के दिन अपनी सामर्थ्य के हिसाब से दान जरूर देना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार अमावस्या के दिन वाद विवाद से बचना चाहिए। इस दिन झूठ नहीं बोलना चाहिए। मांस मदिरा का सेवन भी इस दिन नहीं करना चाहिए। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आए तो Like करें, Share करें।